बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज हम प्रूव करेंगे bessel's function का सेकंड recurrence formula हमारे पास दूसरा recurrence formula है इसका, जिसमें हमने शो करना है d by d x of x power minus n J n x किसके इक्वल होता है, minus x power n J n plus one की। ठीक है, मीन्स जब हम डिफरेंशियल लेंगे x power minus n and J of n का, तो हमारे पास ये रिजल्ट आएगा। तो देखिए इसको आपने किस तरह शो करना है। एज we know that हमारे पास जो general J n of x का वैल्यू है या फिर फार्मूला है वो किसके इक्वल होता है, summation r is equals to zero to infinity minus one power r divide r factorial into gamma n plus r plus one. ठीक है, एंड uh, यहाँ पर आपके पास आता है x divide two whole power two r plus n. ठीक है, अब इस फार्मूले के ऊपर अगर आप थोड़ा सा गौर करें जे एन, तो यहाँ पर देखिए आपके पास आर फैक्टोरियल है। ठीक है, आपके पास क्या है, आर फैक्टोरियल, एंड यहाँ पर भी आर। सबसे बड़ी बात ये हमारे पास जो है एन का है, तो यहाँ पर देखिए आपके पास क्या है, सिर्फ एन। अगर यहाँ पर एन माइनस वन आ जाए तो आपके पास ये क्या बन जाएगा, जे एन माइनस वन। अगर आपके पास यहाँ पर एन प्लस वन या यहाँ पर भी एन प्लस वन हो जाए तो हमारे पास जे एन प्लस वन बन जाएगा। ठीक है, तो आपने इसको याद रखना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स पावर माइनस एन को। तो दोनों साइड पर एक्स पावर माइनस एन को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, J n of x equals to summation r is equals to zero to infinity into minus one power r divide r factorial into gamma n plus r plus one. ठीक है, और यहाँ पर देखिए आपके पास क्या आएगा, एक्स पावर माइनस एन, और साथ ही मैं इस पावर को सेपरेट कर देता हूँ, एक्स के ऊपर सेपरेट कर देते हैं टू आर प्लस एन, और टू के ऊपर सेपरेट कर दें टू आर प्लस एन। ठीक है, नाउ ये एक्स पावर माइनस एन और इस एक्स पावर एन के साथ प्लस होगा, तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, summation r equals to zero to infinity minus one power r divide r factorial into gamma n plus r plus one, ठीक है, इंटू, तो ये बन जाएगा x power two r plus n और ये वाले यहाँ पर minus n divide two power two r plus n. ठीक है, तो ये एन और ये एन आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो आपके पास सिंपल क्या बचेगा, यहाँ पर देखें Summation r is equals to zero to infinity minus one power r divide r factorial into gamma n plus r plus one और यहाँ पर x power two r divide two power two r plus n. ठीक है ना, इसको हम पार्शियल डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो आपके पास, क्योंकि हमारे पास इसको अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा कि j x power minus n j n x, इसको अब हमने क्या करना है, पार्शियल डिफ्रेंशिएट, सॉरी इसका डेरिवेटिव लेना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो ये देखिए आपके पास आ जाएगा डी बाई डी एक्स, ये टोटल डेरिवेटिव है, ओके, पार्शियल नहीं है। तो आपके पास आ जाएगा d by d x in किस चीज़ का आपने डेरिवेटिव लेना है, x power n j n of x. हम डेरिवेटिव ले रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, किस लिहाज से ले रहे हैं एक्स, तो सिर्फ यहाँ पर हमारे पास राइट हैंड साइड पे ये एक्स डिफ्रेंशिएट होगा। तो आपके पास आ जाएगा summation r is equals to zero to infinity as it is minus one power r divide r factorial into gamma n plus r plus one, ठीक है, और यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा टू आर पावर स्टार्ट में और इससे एक कम कर दे x power two r minus one divide two power two r, ठीक है, ये आपके पास क्या है टू आर प्लस एन। ना देखिए इस आर को मैंने ख़त्म करना है और इस टू को भी, तो इस आर को ख़त्म करने के लिए इस आर फैक्टोरियल को वन टाइम में ओपन करूँगा और इस टू को नीचे शिफ्ट कर दूंगा। तो देखिए आपके पास क्या बन जाएगा, summation r is equals to zero to infinity minus one power r divide r factorial को वन टाइम ओपन करें तो आपके पास क्या आता है r into r minus one factorial, ठीक है, इससे एक कम, और साथ में गामा एज इट इज आ जाएगा n plus r plus one, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये आपके पास आर अपनी जगह पर x power two r minus one divide, इस टू को जब मैं नीचे शिफ्ट करूंगा तो इसकी पावर क्या हो जाएगी माइनस, और यहाँ पर मैं इसके साथ ऐड कर देता हूँ, ये बन जाएगा two power two r plus n minus one, ठीक है। अब ये आर और ये आपस में क्या हो जाएगा कैंसिल। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारे पास जो फैक्टोरियल बच रहा है वो बचे आर माइनस वन, तो यहाँ पर माइनस वन का पावर भी आर माइनस वन होना चाहिए। तो इसको माइनस वन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इधर देखें summation r is equals to zero to infinity minus one power r, मैं यहाँ पर माइनस वन पावर वन और माइनस वन पावर माइनस को, ठीक है, माइनस वन को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि अगर base same power should be add तो इससे अगेन हमारे पास वन आंसर आएगा। मैंने क्या किया, यहाँ पर आर पावर माइनस वन लाने के लिए माइनस वन पावर वन और minus one power minus one को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, और यहाँ पर नीचे आ जाएगा आर माइनस वन फैक्टोरियल ठीक है, और gamma n plus r plus one, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखिए अब आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर x power two r minus one अपनी जगह पर और two r plus n minus one. अब देखिए इसको भी ज़रा गौर से देखिए, मैं अगर इसकी होल पावर बाहर निकालना चाहता हूँ, यानी कि इसकी पावर अगर सेम करूँ तो two r two r minus one minus one, यहाँ पर क्या नहीं है, यहाँ पर प्लस एन नहीं है, यानी कि पावर एन नहीं है। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, इधर देखें ये, ये base same power should be add r और माइनस वन इसको प्लस कर लेता हूँ, ये माइनस वन पावर वन इस माइनस को मैं बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो ये आपके पास बन जाएगा summation r is equals to zero to infinity minus one power r minus one divide r minus one factorial gamma n plus r plus one. एक चीज़ तो हमने सही कर ली कि अगर यहाँ पर आर माइनस वन फैक्टोरियल तो माइनस वन की पावर भी क्या आ गई, आर माइनस वन। अब हमने यहाँ पर सेट करना है इसको, तो ये आपके पास two r minus one divide two r, ठीक है, प्लस एन माइनस वन। तो मैं क्या करता हूँ, इधर देखिए एक्स पावर माइनस एन को यहाँ पर ऐड भी कर दे, क्योंकि यहाँ पर देखिए अगर हम साइड पे करें एक्स पावर माइनस एन और एक्स पावर प्लस एन, ये जब दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो हमारे पास क्या आएगा, x power zero which is equals to one, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखिए क्या करता हूँ, एक्स पावर माइनस एन को मल्टीप्लाई कर देता हूँ और साथ ही यहाँ पर प्लस एन कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखिए आपके पास एक्स की और टू की पावर सेम आ गई है। इस एक्स पावर माइनस वन को मैं बाहर निकाल लेता हूँ तो आपके पास बन जाएगा minus x power n summation r is equals to zero to infinity minus one power r minus one divide r minus one factorial into gamma n plus r plus one, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास साथ आ जाएगा, होल हो जाएगा एक्स डिवाइड टू और two r plus n minus one, ठीक है। देखिए अब मैंने यहाँ पर क्या करना है, अगर यहाँ पर आर माइनस वन है तो ये फिर एन प्लस वन और यहाँ पर एन की जगह एन प्लस वन होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर टू आर की आर के साथ आर माइनस वन आना है, तो मीन्स यहाँ पर आर को आर माइनस वन बनाने के लिए इस माइनस वन को मैं चेंज करूँगा। तो देखिए किस तरह लिखूँगा, तो ये आपके पास आ जाएगी, लास्ट स्टेप है इसका, x power n summation r is equals to zero to infinity minus one power r minus one divide r minus one factorial gamma n plus r plus one into x divide two whole power two r plus n, तो इसको मैं यूँ लिख सकता हूँ ना, माइनस टू प्लस वन, तो इसको जब टू से वन माइनस टू और प्लस वन करेंगे हमारे पास अगेन क्या आ जाएगा, माइनस वन। तो अब इसको ज़रा अरेंज कर लेते हैं। तो देखिए आपके पास आ जाएगा minus x power n summation r is equals to zero to infinity minus one power r minus one divide r minus one factorial into gamma n plus r plus one. और इसको देखिए इधर मैं इसको अरेंज करता हूँ तो आपके पास क्या आ जाएगा, एन प्लस वन स्टार्ट में मैंने लिख लिया इस एन को और इस एन को, टू आर और माइनस टू, इससे मैं अगर टू को कॉमन ले लूँ तो आपके पास क्या आ जाएगा, आर माइनस वन। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर आर के आपके पास एन क्या आ रहा है, एन प्लस वन, एन क्या आ रहा है, n plus one. So it's means हमारे पास ये किस चीज़ का फार्मूला बन रहा है, जे ऑफ एन प्लस वन का। और यहाँ पर देखिए आर की जगह आर माइनस वन आ रहा है, तो इस मीन्स हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, माइनस एक्स पावर एन, और ये कंप्लीट आपके पास इक्वल होता है J of n plus one x के। और जो कि हमने शो करना था कि आपके पास जब भी आप डेरिवेटिव लोगे किस चीज़ का, ये देखिए d by d x of x power minus n into J n of x, तो ये आपके पास किसके इक्वल आता है, minus x power n J of n plus one के। Okay students.